दोस्तों एफसीआई का Scam ना तो नया है और ना ही अभी स्टार्ट हुआ है। काफ़ी टाइम से हम वीडियोस बना रहे हैं, काफ़ी टाइम से आप सभी को अवेयर कर रहे हैं किस तरह से FCI में Food Corporation of India इसकी Job के नाम पर किस तरह से ठगी की जाती है, किस तरह से आपका पैसा लूटा जाता है, किस तरह से आपको परेशान किया जाता है। आपने अगर वो पिछली वीडियोस देख ली हैं, अच्छी बात है, बहुत नॉलेज आपने ली होगी। और अगर आपने वो पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो अभी पहले उन वीडियोस को देखें, फिर इस वीडियो पर आएंगे तो काफ़ी कुछ जान पाएंगे Food Corporation of India में जो Scam चलता है नौकरी के नाम पर किस तरह से चलता है और कैसे आपको उसके बारे में बचने की जरूरत है, कैसे अपने आप को आप सावधान करेंगे। आज फिर से बताऊंगा क्या क्या प्रॉब्लम्स आई कुछ हमारे सब्सक्राइबर्स के साथ में जिन्होंने अपना पैसा दिया था अपनी नौकरी लगवाने के नाम पर और क्या प्रॉब्लम्स उन्होंने फेस की। दोस्तों ये सब जानने के लिए बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है thugs of hindustan, जिसके अंदर हम बताते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में किस किस तरह से ठगी चलती है, Scam होता है, किस किस तरह से फ्रॉडस्टर्स आपको लूटते हैं। और दोस्तों आपको अवेयर करने की कोशिश करते हैं कि जो फ्रॉडस्टर्स जो आपके साथ कहीं ना कहीं टकरा जाते हैं वो कहीं आपकी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी लूट ना लें और साथ में ही आपको कहीं अपनी बदनामी को भी फेस ना करना पड़ जाए। दोस्तों Food Corporation of India में होता क्या है कि Scam किस तरह से हो रहा है कि ये लोग आप लोगों से पैसे लेते हैं नौकरी लगवाने के नाम पर और बोलते हैं तीन महीने या छह महीने का एक किसी भी जो गोडाउन होते हैं, अनाज मंडी जो होती है ये, वहां पर जाकर आपको ये तीन या छह महीने के अंदर इंटर्नशिप कराई जाएगी, जहां आप काम करोगे, देखोगे उन सब चीजों को किस तरह से काम हो रहा है, उसके बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा। और मैं आपको बताऊं परमानेंट ये लोग कभी होते नहीं है क्योंकि सिर्फ झांसा है। जब आपको ऑफर लेटर दिया जाता है उस ऑफर लेटर में लिखा भी होता है कि आप कोई भी गलतियां करोगे तो आपको फायर कर दिया जाएगा और आपको हम प्रमोट आगे नहीं करेंगे, और इस तीन महीने या छह महीने की सैलरी तक आपको दी जाती है। ये तो हालांकि मैंने पहले भी अपनी वीडियो में बताया है, पर अभी रिसेंट में क्या हुआ कि कुछ हमारे सब्सक्राइबर ने हमारे पास में कुछ अपने ज्वाइनिंग लेटर्स भेजे जो लेटर पूरी तरह से फर्जी थे। उन्होंने हमें लेटर शेयर किए, हमने उनको अपने ऑफिस बुलाया, हम लोग आकर बैठे, Food Corporation में हमने कॉल किया पर्सनली, अपने उन लेटर्स को मैंने भेजा उनको मेल पर, अपनी मेल के थ्रू भेजा, हमने उनसे बात की, पता चला वो जो लेटर्स है पूरी तरह से नकली है, फर्जी है, उसका कोई अस्तित्व ही नहीं है। दोस्तों मैं आपको बता दूं ऐसा होता क्या है कि अगर आपके पास कोई ऑफर लेटर आया तो आप उसको वेरीफाई कराइए, वेरीफाई प्रॉपर तरीके से हो जाइए तो जो ऑफर लेटर है हालांकि आपके पास आएगा उसी गोडाउन से, उस गोडाउन से आया तो वो प्राइवेट गोडाउन है, वो कोई गवर्नमेंट की संस्था नहीं है कि आपकी नौकरी वहीं लगेगी। आप जो पैसा दे रहे हो Food Corporation of India में, जो आप नौकरी के लिए पैसा दे रहे हो वो सरकारी नौकरी है, और जो गोडाउन है ये हो सकता है कि सरकारी कॉन्ट्रैक्ट में आते हों, बट ये Food Corporation of India नहीं है जहां पर कि आपको उसके नाम से ठगा जा रहा है। दोस्तों आप सभी पहले इतना समझ लीजिए, किसी भी नौकरी को लगने के लिए उसका एक पूरा प्रोसेस है। प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंटेशन होगा, एंट्रेंस होगा, इंटरव्यू होगा, आगे बढ़ोगे, हर एक Job का अलग-अलग अपना एक क्राइटेरिया होता है। तो आप इन तरह की चीजों में बिल्कुल ना फंसें और आपके साथ भी कोई भी किसी भी तरह का Scam हुआ है, ठगी हुई है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और दोस्तों हम आपकी हर जायज मदद जरूर करेंगे जितनी हम कर पाएंगे, और कोई भी तरह की प्रॉब्लम अगर है तो आपका वो पैसा निकलवाने तक की हम बिल्कुल कोशिश जरूर करेंगे। दोस्तों अच्छा लगा हो हमारा आज का वीडियो तो अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक ये वीडियो ज्यादा शेयर करें, उनको भी अवेयर करने की कोशिश करें कहीं वो भी इस तरह की ठगी में ना फंस जाएं।
बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए।